नमस्कार, मैं भाग्यश्री। INBCN news के बिजनेस समाचार में आप सभी का स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
corona काल में बढ़ी I T सेवाओं की मांग तो नई नौकरियां बांटने में भी कंपनियों ने बढ़ाई हायरिंग। बीते तीन महीने में चार I T कंपनियों ने बांटी। सावन पास आते ही बढ़ा नारियल, बीस से तीस रुपए बताए जा रहे भाव।
चालू वित्त वर्ष में अब तक देश में कच्चे पाम ऑयल का आयात लगभग दस प्रतिशत बढ़कर बीस दशमलव इक्यानवे लाख टन से अधिक हो गया है।
हाल की अवधि में कच्चे पाम ऑयल के आयात में उल्लेखनीय वृद्धि हुई है, जिसमें तीस जून से बारह जुलाई के बीच उनचालीस प्रतिशत से अधिक की वृद्धि हुई। वित्त मंत्रालय ने एक बयान के जरिए यह जानकारी दी है। बंदरगाहों पर कोई रुकावट न हो और आयात मंजूरी लगभग तीन से चार दिनों में दी जाए, इसके लिए सीमा शुल्क विभाग लगातार काम कर रहा है। व्यापार को सुविधाजनक बनाने और मंजूरी में तेजी लाने के लिए सभी सीमा शुल्क क्षेत्रों में नोडल अधिकारियों को नामित किया गया है और आसान निकासी के लिए एक मानक संचालन प्रक्रिया भी लागू की गई है। Bureau report, B C N news.
सावन का मौसम पास आते ही बाजार में नारियल के दाम करीब दस से पंद्रह प्रतिशत तक बढ़ गए हैं। इसके साथ ही अनलॉक होने के साथ बड़ी नारियल की डिमांड से भी इसके भाव में तेजी आई है। नारियल महंगा होने से खोपरा गोला और किस की कीमत भी बढ़ गई है।
सावन के मौसम में हर सोमवार को उपवास रहने के साथ ही मंदिर में चढ़ाने के लिए नारियल की काफी अधिक मांग रहती है। वहीं सावन के साथ ही त्योहारों की शुरुआत हो जाती है, ऐसे भी नारियल में डिमांड निकली है। इसके चलते चिल्लर में नारियल की कीमत बीस से तीस रुपए से अधिक बोली जा रही है। मद्रास से आने वाला गीला नारियल दो सौ भर्ती एक हजार छह सौ पचहत्तर से एक हजार सात सौ पच्चीस, दो सौ पचास भर्ती एक हजार आठ सौ पचहत्तर से एक हजार नौ सौ पच्चीस, तीन सौ भर्ती दो हजार पचहत्तर से दो हजार एक सौ पच्चीस रुपए और आंध्र के कांकीनाड़ा दो सौ पचास भर्ती दो हजार पाँच सौ से दो हजार छह सौ, तीन सौ भर्ती दो हजार छह सौ पचास से दो हजार सात सौ और सूखा चार सौ भर्ती चार हजार चार सौ से पाँच हजार दो सौ रुपए चल रहा है। सावन की शुरुआत होने के साथ ही इसकी खपत बढ़ जाएगी, जो कि रक्षाबंधन, गणेशोत्सव व नवरात्रोत्सव आदि त्योहार तक रहेगी। Bureau report, B C N news.
I T sector में रोजगार की स्थिति महामारी से पहले वाले हालात से भी बेहतर हो गई है। देश की चार बड़ी I T कंपनियों ने वित्त वर्ष दो हज़ार इक्कीस और बाईस की पहली तिमाही में दो हज़ार उन्नीस और बीस की पहली तिमाही के मुकाबले सात दशमलव दो फीसदी ज्यादा नौकरियां दी है।
अप्रैल जून तिमाही में टी सी एस, इन्फोसिस, विप्रो और माइंडट्री ने चवालीस हजार एक सौ पचासी नई नौकरियां दी है। इसके मुकाबले वित्त वर्ष दो हज़ार उन्नीस और बीस की अप्रैल जून तिमाही में इन चार I T कंपनियों ने इकतालीस हजार दो सौ चौबीस नए प्रोफेशनल्स को नौकरियां दी थी। इस साल I T sector में नौकरियों का आंकड़ा और बढ़ेगा, क्योंकि इन्फोसिस ने कहा है कि वह इस साल पैंतीस हजार और फ्रेशर्स को नियुक्त करेगी। माना जा रहा है कि टी सी एस जैसी अन्य कंपनियां भी कैंपस हायरिंग बढ़ाएगी। बहरहाल अप्रैल जून तिमाही में सबसे ज्यादा बीस हजार चार सौ नौ नए प्रोफेशनल्स देश की सबसे बड़ी I T company T C S में नियुक्त किए गए हैं। इस दौरान में इन्फोसिस ने आठ हजार तीन सौ चौंतीस नई नियुक्तियां की, जबकि विप्रो ने बारह हजार लोगों को नौकरी पर रखा। I T sector महामारी से सबसे कम प्रभावित होने वाले क्षेत्रों में शुमार है। Bureau report, B C N news.
Tata group ने सरकारी विमानन कंपनी एयर इंडिया के अधिग्रहण के लिए ड्यू डिलिजेंस की प्रक्रिया तेज कर दी है। उच्च पदस्थ सूत्रों ने बताया है कि टाटा ग्रुप की कंपनियों के अधिकारियों ने एयर इंडिया की विभिन्न साइट का हाल के दिनों में निरीक्षण किया है।
इस दल में एयर एशिया इंडिया, टी सी एस और टाटा ग्रुप की अन्य कंपनियों के अधिकारी शामिल थे। उन्होंने एयर इंडिया की परिचालन और प्रशासनिक साइट का निरीक्षण किया। सूत्रों के अनुसार ग्रुप एयर इंडिया के मानव संसाधन वाले हिस्से पर ज्यादा ध्यान केंद्रित कर रहा है। यह घटनाक्रम इसलिए ज्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि एयर इंडिया के लिए अंतिम बोली लगाने की अवधि सितंबर में खत्म हो रही है। एयर इंडिया ने टाटा ग्रुप और खुद के बीच बेहतर समन्वय के लिए विनिवेश इकाई का गठन किया है। Bureau report, B C N news.
देश की सबसे बड़ी I T कंपनियों ने पहली तिमाही अप्रैल जून के कॉर्पोरेटेड नतीजे जारी कर दी है। इसकी शुरुआत टाटा कंसल्टेंट सर्विस ने की है। इंडस्ट्री की सबसे बड़ी कंपनी को जून तिमाही में नौ हजार करोड़ रुपए का प्रॉफिट हुआ। गुरुवार को विप्रो ने भी पहली तिमाही के नतीजे जारी किए। कंपनी को तीन हजार दो सौ तिरालीस करोड़ रुपए का मुनाफा हुआ, जो पिछले साल के समान तिमाही में दो हजार तीन सौ नब्बे करोड़ रुपए थी। विप्रो ने तिमाही नतीजे को जारी करते हुए कहा कि जून तिमाही में उसका रेवेन्यू अठारह हजार दो सौ बावन करोड़ रुपए रहा। खबरें समाप्त करने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
corona काल में बढ़ी I T सेवाओं की मांग, तो नई नौकरियां बांटने में भी कंपनियों ने बढ़ाई हायरिंग। बीते तीन महीने में चार I T कंपनियों ने बांटी। सावन पास आते ही बढ़ा नारियल, बीस से तीस रुपए बताए जा रहे भाव।
बिजनेस समाचार में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए B C N news. नमस्कार।